तो दोस्तों यदि आपका चैनल मोनेटाइज हो गया है तो आप अपना google adsense को लॉगिन करते हो और google adsense को ओपन करते हो तो आपको कुछ इस प्रकार का इंटरफेस दिखाई देता है। और यहाँ पर आपको add site पर क्लिक करके आपको कोई भी लिंक ऐड करने के लिए बोल रहा है और add site पर कौन सा लिंक देना है वही हम आज की video में आपको बताएंगे। साथ ही साथ जो पहले google adsense पर इस प्रकार का इंटरफेस आता था वो अब क्यों नहीं आ रहा है, उसको वापस कैसे लाएंगे, पुराने वाले इंटरफेस जो आते थे उसको वापस कैसे लाएंगे और ये जो इंटरफेस नया वाला आ गया है ये क्यों आ गया और इसको हटाएंगे कैसे, वही आज के इस video में आपको बताने वाला है। काफ़ी ज़्यादा क्रिएटर जो है इसको लेकर जो है बहुत ही बहुत ही परेशान हो गए हैं और काफ़ी सारे ऐसे क्रिएटर है जो बर्बाद हो रहे हैं टेंशन ले लेकर। तो आपको टेंशन करने की कोई भी ज़रूरत नहीं है, बस आपको दो मिनट निकाल के ये video को देख लेना है, आपका पूरा डाउट जो है क्लियर हो जाएगा। तो बिना टाइम वेस्ट किए चलिए Google AdSense home page change क्यों हो गया है वो जानते हैं बिना किसी इंट्रो के। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि आपको चिंता नहीं करना है, बिल्कुल भी चिंता नहीं करना है। क्यों? क्योंकि google adsense ने अपडेट ला दिया है। पहले आपको कुछ इस प्रकार का इंटरफेस दिखाई देता था, जब आप google adsense को होम पर क्लिक करते थे तो कुछ इस प्रकार का इंटरफेस दिखाई देता था, लेकिन google adsense ने उसको चेंज करके अब नया वाला इंटरफेस ला दिया है। और आपको पता ही होगा कि समय समय पर सब कुछ चेंज होता है, तो इसको भी अपडेट ला दिया गया है, जिसकी वजह से ये भी चेंज हो गया है। तो अब आपको पुराना वाला इस प्रकार का जो है इंटरफेस था वो आपको देखने को नहीं मिलेगा, अब आपको इस प्रकार का इंटरफेस देखने को मिलेगा, यानी कि ओल्ड वाला वर्जन जो है वो चला गया है, अब न्यू वर्जन आ गया है। अब आपको न्यू वर्जन में आपको समझना पड़ेगा और समझिए अब आगे क्या करना पड़ेगा और add site का ऑप्शन जो आ रहा है उस पर लिंक कौन सा ऐड करे। तो आप जैसे add site पर क्लिक करते हो तो आपको वहाँ पर बताती है कि कोई भी वेबसाइट का लिंक डालो, और यहीं से आपको समझने में आ जाना चाहिए। यहाँ पर बोल रहा है वेबसाइट का लिंक डालने के लिए, और कई सारे ऐसे क्रिएटर है जो अपने चैनल का लिंक वहाँ पर डालते हैं, लेकिन कोई भी फर्क नहीं पड़ता है और उनका दिमाग जो है वो बहुत ही ज़्यादा ख़राब हो जाते हैं। तो आपको चिंता करने की कोई भी ज़रूरत नहीं है यहाँ पर भी, क्योंकि यहाँ पर बोल रहा है अगर आपके पास कोई भी अदर वेबसाइट से आप अर्निंग करते हो तो उनका लिंक आप यहाँ पर ऐड करिए, add site पर क्लिक करके उस साइट को आप ज्वाइन करिए यहाँ पर लिंक देकर। यदि अगर आपके पास कोई भी वेबसाइट वगैरह कुछ भी नहीं है तो आपको घबराने की कोई भी ज़रूरत नहीं है, आपका चैनल मोनेटाइज हो गया है तो कोई भी घबराने की ज़रूरत नहीं है। जो भी यूट्यूब के adsense से बनेगा आपका पेमेंट, वो पेमेंट वाले सेक्शन में जाके ऐड हो जाएगा। लेकिन अगर आपके पास कोई भी साइट है या फिर कोई भी वेबसाइट है तब जाके आप उस साइट का या फिर उस वेबसाइट का लिंक आप वहां पर add site पर क्लिक करके आपको देना है। अगर आपके पास नहीं है तो आपको नहीं देना है, घबराना नहीं है, ये नया वाला अपडेट है। तो खैर आज के इस video में आपको यही सच्चाई आपको बताना चाहता था। तो आपको ये video कैसा लगा है कमेंट करके जरूर से बता दीजिएगा। अगर आपको video पसंद आए तो video को लाइक जरूर से कर लीजिएगा। अगर आपको adsense से रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम है तो आप हमें बता सकते हैं। मिलते हैं किसी नेक्स्ट video में, तब तक के लिए ध्यान रखिए अपना एंड देखते रहिए RJ Tech 2M।